हाय दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल Vinakshi Art में। तो आज आप और हम मिलके बनाने जा रहे हैं पेपर से 3D ट्री। तो देखिए दोस्तों, कितना मज़ेदार बनने वाला है ये ट्री। चलिए, पेड़ बनाने के लिए हम ले लेते हैं एक ग्रीन पेपर। मैंने ए फोर साइज़ का पेपर लिया है। अब इसे आप मिड में से फोल्ड कर दीजिए। याद है ना आपको कि आपको बहुत अच्छी क्रीज भी जमानी है। बिल्कुल। अब हमें एक स्केल की मदद से और पेंसिल की मदद से देखिए किस तरीके से एक रेक्टेंगल, सॉरी ट्रायंगल शेप आपको बनानी है। और ये देखिए इस तरीके से कुछ रफली ड्रॉ कर लीजिए। हाँ जी, और इसके ऊपर आपको एक स्टार की शेप भी बना लेनी है। उसके बाद जस्ट थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए एक और लाइन आपको ड्रॉ कर लेनी है। ये देखिए, बिल्कुल इसी तरीके से आपको ड्रॉ करनी है। और ड्रॉ करने के बाद गाइस आपको बड़े ही ध्यानपूर्वक ये देखिए कटिंग कर लेनी है। तो दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमारी कोई भी वीडियो आपसे छूट ना जाए। ये देखिए दोस्तों, हमने कट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, स्केल की मदद से बराबर डिस्टेंस रखते हुए ये देखिए लाइंस ड्रॉ करेंगे। बिल्कुल बराबर डिस्टेंस आपको रखना है और बहुत इजी है भाई, बहुत ही इजी है और बहुत ही मज़ेदार लगता है ये ट्री। तो आप लोग ज़रूर ट्राई करें। अब बारी आई है कटिंग करने की, तो हम इसे ये देखिए जहाँ तक हमने सेकंड लाइन ड्रॉ की थी वहाँ तक इसको कट कर लेंगे। बी केयरफुल, आपको पूरा कट नहीं करना है। ये देखिए ऐसे हमने सारे अपने जितने भी हमने लाइन ड्रॉ की है सारे ही हमें कट कर लेने हैं। चलिए जी, अब हमारे कट तो लग चुके हैं। अब आप बताइए, क्या आप मेरे साथ बना रहे हैं ना ये ट्री? ये देखिए, बस थोड़ी सी देर और इसे ओपन करिए।
यस, अब आप कहेंगे कि भाई ये तो 3D बना ही नहीं। अरे जस्ट वेट, अब दिखाते हैं आपको अपना कमाल और इसे बनाते हैं 3D ट्री। ये देखिए, आप एक कोई भी छोटी सी बारीक सी कोई भी डंडी ले लीजिए या स्टिक ले लीजिए और इसे एक छोड़कर एक इस तरीके से करते चले जाइए। थोड़ी सी बड़ी ले लीजिएगा। यस, बिल्कुल इसी की तरह आप पूरे को करते चले जाइए कंप्लीट। ये देखिए, हमने कर लिया है कंप्लीट। अब हमें बीच की लाइन को थोड़ा-थोड़ा सा फोल्ड कर लेना है ताकि, ताकि ये जल्दी से 3D शेप में आ जाए। ये देखिए, हम अपनी सारी लाइंस को इसी तरीके से फोल्ड करते हुए चले जाएंगे ताकि धीरे-धीरे हमारा जो ट्री है वो 3D शेप लेने लगे। ये देखिए, साइड में से भी आप थोड़ा सा फोल्ड करते जाइए, बिल्कुल उसी तरीके से जैसे मैं कर रही हूँ। ये देखिए, ओह दैट्स नाइस। आप देख सकते हैं कि कैसे हमने केवल कटिंग से ही अपनी ट्री को 3D लुक दे दिया है। ये देखिए, नाइस ना दोस्तों। तो प्लीज़ सभी मेरे वीडियो को लाइक करिए and please subscribe my channel. Thank you everyone. Very nice. Bye.